दोस्तों आपको याद देया दे टाटर समूह ने पिछले साल आठ तूब को निलामी के बाद इस साल 27 जनवरी को एर इंडिया का स्वामित हासिल किया है विमान उद्यों के सूत्रों के हिसाब से एर इंडिया 200 से जादा नए विमान खहिदने वाली है जिसके चलते हैं 70 पिसर्फ विमान नैनो बॉड़ी वाले विमान के लिए एर बस और बोईंग से बी बाच्चे चल रही है ऐसा खबरों में है वहीं खबरों के हिसाब से टाटा संभू की एर इंडिया एर बस के A350 विमान खहिदने वाली है जी हां आपको बता दें कि एर बस A350 जैसे वाइट बॉड़ी विमान में इधन के लिए काफी बड़ी टंकी होती है जिससे आप लंबी दूरी की यात्राय कर सकते हैं जैसे भ धन्यवाद